दोस्तों वेब डेवलप्मेंट में अलग-अलग टाइप के जॉब प्रोफाइल्स होते हैं तो उनमें से कुछ टाइप के पॉपुलर जॉब प्रोफाइल्स में आपको बता देता हूं फ्रन्टेंड डेवलपर्स फ्रन्टेंड डेवलपर्स वो लोग होते हैं जो वेब साइट्स या वेब एब्स के यूजर इंटरफेस को डिजाइन और डेवलप करते हैं उनका काम होता है वेब पेज़स को विजुली अपीलिंग बनाना, यूजर फ्रेंडली बटन्स, मेन्यूज और इंटरेक्टिव एलिमेंट्स एड़ करना, फ्रन्टेंड में लॉजिकल फंक्शनालिटीज को इंप्लिमेंट करना भी होता है वो लेंग्विजस जैसे की HTML, CSS और JavaScript का इस्तुमाल करते हैं और JavaScript के किसी एक framework में भी specialize कर सकते हैं जैसे की Angular, React, WooJS, etc. या फिर इन सभी frameworks पे भी अगर उचाहे है तो काम कर सकते हैं Backend Developers Backend Developers उन लोगों को कहते हैं जो websites या web apps के पीछे का काम करते हैं मतलब जो दिखता नहीं है लेकिन बहुत जरूरी होता है Frontend के पीछे का, मतलब Frontend पे तो आपको दिखाई देता है web app या website लेकिन जो पीछे का काम है जो आपको दिखाई नहीं देता है लेकिन बहुत सारी logical चीज़े वहाँ होती रहती है वो करते हैं वो उनका focus होता है data storage, server side logic और database की management वो languages जैसे PHP, Python, Ruby, Java या Node.js, etc. इनका इस्तमाल करते हैं और उनको थोड़ी बहुत database की भी knowledge होनी चाहिए जैसे mysql, postresql, etc. full stack developers full stack developers वो लोग होते हैं जो दोनों तरफ का काम करते हैं front end और back end, दोनों मतलब वो websites या web apps को शुरू से लेकर अंध तक develop कर सकते हैं उन्हें multiple languages और technologies का घ्यान होता है लेकिन दोस्तों काफी सारे web developers जो अपने आपको full stack developers कहते हैं वो actually में किसी एक में काफी अच्छे होते हैं और दूसरे में थोड़े average हो सकते हैं क्योंकि काफी full stack developers को दोनों में बहुत अच्छा होना थोड़ा मुश्किल हो जाता है natural बात है mobile app developers mobile app developers वो लोग होते हैं जो mobile applications बनाते हैं यह apps android, ios या windows जैसे platforms के लिए हो सकते हैं उनका काम होता है mobile devices के लिए applications डेवलप करना DevOps engineers DevOps engineers वो लोग होते हैं जो development और operations को combine करते हैं उनका focus होता है development process को automate करना और applications को smooth तरीके से deploy करना वो servers और infrastructure manage करने में भी माहिर होते हैं DevOps के उपर मैंने और एक separate video बनाई है वो देखेंगे तो आपको और समझ में आएगा description में है उसका link UI UX designers UI या UX designers उन लोगों को कहते हैं जो websites और apps के design और user experience से जुड़ा हुआ काम करते हैं उनका focus होता है visually appealing और user friendly designs create करना जिससे users को अच्छा experience मिले जब वो किसी app website web app या mobile को use करें इन सब types के job profile वाले अपने अपने areas में expert होते हैं और अलग-अलग skills और languages का इस्तमाल करते हैं लेकिन सही तरीके से teamwork करके एक अच्छा website या application develop करते हैं तो ठीक से समझ में आया तो एक like तो बनता है और comments में लिखिए कि और किस topics पर वीडियो चाहिए आपको जड़ेंगे next वीडियो में जल्द ही धन्यवाद